exercise 6.3 का question number 5 देखते हैं fifth question में आपको बोल रहा है in figure 6.43 if PQ perpendicular to PS PQ parallel to SR angle SQR is equals to 28 degree and angle QRT is equals to 65 degree then find the value of X and Y तो देखते हैं जो आपको diagram देख रहा है सामने यह diagram है figure number 6.43 और इस diagram के बारे में जो information आपको question में दिया हुआ है इसमें यह है कि जो PS line है यह perpendicular है SR पे या PS पे ठीक है PQ और PS एक दूसरे के perpendicular है इसका मतलब जो point PA वहाँ पर 90 degree का angle बन रहा है अब इसके बाद आप बोला है कि PQ और SR जो है यह parallel lines है आप देख सकते हो उपर PQ है नीचे SR है यह दोनों parallel lines है अब angle के बारे में आपको बोला है कि जो angle SQR है आप देख सकते हो यहाँ पर SQR वो है 28 degree खा उसके बाद QRT एक और angle है QRT जो triangle के बाहर आपको दिख रहा होगा exterior angle QRT वो measurement है आपका 65 degree अब आप देखोगे तो यहाँ पर POS को मिला कर एक triangle form हो रहा है आप देख सकते हो उपर में तो इस triangle के अंदर आपको X और Y दिख रहा होगा इस X और Y का value find out करना है ठीक है क्या होगा कैसे होगा चलिए whiteboard में देखते है देखो यह जो question है इसको solve करने के कई सारे तरीके है ठीक है यह चीज़ मैं आपको chapter के starting से बताते आ रहा हूँ अब इस particular question में आप बहुत सारी चीज़ें use कर सकते हो जो method आपको easy लगे आप वो method follow कर सकते हो जो मैं बता रहा हूँ उसके अलावा भी अगर आपको कोई दूसरा method आता होगा तो आप उसको follow करके इसको solve कर सकते हो ठीक है question में आपको क्या क्या given है कि यह जो PS, P, Q है यह दूनों एक दूसरे के perpendicular है तो हम लग लिख लेते हैं P, Q perpendicular to P, S यह चीज़ आपको given है अब इसका मतब क्या हुआ यह जो angle P है Q, P, S बोलो या S, P, Q बोलो यह 90 degree का हो गया ठीक है अब यहाँ पर देखो यह जो बहारी angle है Q, R, T यह exterior angle है अगर आप इसको quadrilateral माल लो तो यह quadrilateral का exterior angle है और अगर आप यहाँ पर देखोगे तो Q, S, R, यह एक triangle है ठीक है इस triangle का भी यह exterior angle है तो triangle का जो exterior angle होता है उसको लेकर एक theorem है जो हमने इस exercise के introduction part पर discuss किया था उसको भी हम लोग use करेंगे ठीक है तो यहाँ देखो यह वाला जो angle है इस triangle के अंदर तो angle Q का measurement आपको 28 degree दे दिया है और जो exterior angle है इसका measurement 65 degree दिया हुआ आपको find out करना है value X और Y का जो कि इस वाले triangle में अब अगर यह triangle है आप देखो P, Q, S यह एक triangle form हो रहा है तो triangle के अंदर आप किसी भी angle का measurement अगर आपको find out करना हो तो आप angle some property का use कर सकते हो लेकिन यहाँ पर problem यह है कि सिर्फ आपको एक angle का measurement पता है अगर आपको दो angle का भी measurement पता होता तो आप यहाँ पर easily find out कर सकते थे ठीक है कि किसी भी triangle के जो exterior angle का measurement है वो उसके opposite side के दो interior angle के sum के बराबर होगा तो आप देखो यह जो triangle Q, S, R ठीक है और यहाँ पर यह जो angle form हो रहा है यह इस triangle के बाहर हो गया इसका जो opposite angles है वो कौन-कौन सा होगा एक यह वाला और एक यह वाला क्योंकि यह इसके साथ वाला angle है तो इसको छोड़ दो इसके जो opposite side यह वाले और यह वाले तो इन दोनों का जो sum है वो 65 degree के equal होगा तो हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं angle S, Q, R पहले triangle लिख लेता हूँ मैं in triangle S, Q, R angle S, Q, R plus angle Q, S, R Q, S, R is equals to angle Q, R, T ठीक है? यहाँ पर आप लिख सकते हो exterior angle property अगर आपको theorem पूरा याद है तो आप theorem का पूरा statement भी लिख सकते हो यहाँ फिर सिर्फ exterior angle property लिख लोगे तो भी sufficient है value put करते देखो S, Q, R का value आपको दिया हुआ है S, Q, R इस angle का measurement 28 degree है तो आगे 28 degree plus Q, S, R इसका value हमको पता नहीं है तो angle Q, S, R is equals to Q, R, T Q, R, T इसका measurement textbook में आपको question में दिया है 65 degree ठीक है? 28 को right side shift करते angle Q, S, R is equals to 65 degree minus 28 degree देखो अगर में इसे subtraction में कोई गलती हो जाता है तो आप उसको सुधार लिया करो और comment box में comment करके बता दिया करो ठीक है? क्योंकि पिछले question में एक गलती हो गया था मैंने उसको edit करके ही ठीक किया है आप उस वीडियो को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने editing किया था subtraction में गलती हो जाता है तो आप उसको सुधार लिया करो ठीक है? तो देखो यहां क्या होगा 5-8 तो नहीं हो सकता 15-8 हो गया 7 और 5-2 हो गया 3 और साइन बड़े का 37 degree angle qsr 37 degree तो qsr यह वाला जो angle है यह आ गया आपका 37 degree अब इस angle को find out करने का हमारा purpose क्या था? हमारा purpose यह है देखो question में आपको दिया है कि st और q पे pq यह दोनों आपस में parallel है ठीक है? sr, sorry sr और pq यह दोनों आपस में parallel है तो मैं यह लिख लेता हूँ pq parallel to sr अगर दो lines आपस में parallel है उनको एक transversal cut कर रहा है तो इनके जो interior angles है interior opposite angles या alternate interior angles वो equal होते हैं तो आप देखो हमको x का value find out करना था pq और sr parallel है qs एक transversal है इसलिए angle x जो है इसके equal हो जाएगा तो यहाँ पर लिख लो pq parallel to sr और qs एक transversal है qs x as a transversal therefore x is equals to 37 degree अगर यह 37 है तो यह भी 37 degree होगा reason alternate interior angles ठीक है x का value तो मिल गया हम लोग को यह वाला angle कितना degree का आगया आपका 37 degree का अब आप देखो उपर में triangle है pqs value हमको find out करना है y का x का value मिल गया इस triangle में angle जो p है इसका measure में 90 degree होगा क्यूं होगा क्यूंकि question में आपको बता दिया है कि pq ps perpendicular है pq perpendicular to ps यह दोनों perpendicular है इसका मतलब यह एक 90 degree का measurement है अब यहां लिख लेते हैं now in triangle pqs आप pqs लिख लो qps लिख लो spq लिख लो कुछ भी लिख सकते हो triangle का नाम ठीक है अपने according आप लिख सकते हो तो यहां पर क्या होगा यह वाला angle यह वाला यह वाला तीनों angle का जो sum है 180 degree का होगा angle sum property of triangle तो मैं लिख लेता हूँ angle pqs यह वाला angle plus angle qps यह वाला angle plus angle psq psq is equal to 180 degree क्या reason है angle sum property of triangle ठीक है value put करते है pqs यानि की pqs यह वाला triangle 37 degree अभी है हम इसे find out किया जिसका value x है तो यह हो गया 37 degree plus qps qps यह वाला angle 90 degree क्योंकि यह दोनों एक दूसरी के उपर perpendicular है उसके बाद है plus psq psq का question में आपको diagram में दिया हुआ value y है तो यहां लिकरेते है y is equal to 180 degree इन्होंनों को add करते है यहां आ गया 0 plus 7 7 9 plus 3 हो गया 12 127 degree plus y is equal to 180 degree ठीक है अभी हो गया y is equal to 180 degree minus 127 degree subtract कर लेते 10 minus 7 हो गया 3 7 minus 2 हो गया 5 और 1 minus 1 0 y का value 53 degree यह वाला जो एंगल है यह 53 degree का हो गया तो आपका x का value भी find out हो गया y का value भी find out हो गया ठीक है तो योगय exercise 6.3 का 5th question 5th question